करेंगे आज हम के वाल बैसी कंसेट सेगमेंट वन तो उसमें बैसी कंसेट का रिविजन करेंगे तो सबसे पहला हमारा बैसी कंसेट में आता है वच्छो इस से रिलेटेड हम काफी अच्छे-च्छे कोश्चन भी कर लेंगे और बाकी घच हुई तो हैबिड डाइजएशन तो hybrid digestion आपको last lecture में मैंने आपको बता दिया था कि hybrid digestion को हम कैसे calculate करेंगे, किस तरीक से निकालेंगे, क्या हमारा method रहेगा, क्या हमारा approach रहेगा, वो सब हमने chemical bonding के revision में सीखा है, उतना तो, लेकिन organic में कहां कहां use होगा, उस चीज को हम समझ लेते हैं, देखो, organic की point of view से मैं आ आपका कौन-कौन सा होने वाला है, SP, SP2 और SP3, अब जर्नल introduction हम इसका देख लेते हैं, बच्चों, इसका हम जर्नल introduction देख लेते हैं, समझ लेना, बाग में फिर हम questions को deal करेंगे, अब देखो, SP hybridization, तो SP hybridization कब होगा, जब कार्बन आपका कितने बोंड मनाएगा, carbon atom आपका 2 pi bond बनाएगा, carbon atom आपका कितने pi bond बनाएगा, बच्चों, 2 pi bond बनाएगा, ठीके, और SP2 आपका कब होगा, जब आपका carbon atom कितने bond बनाएगा, carbon atom आपका 1 pi bond बनाएगा, कितने pi bond बनाएगा, 1 pi bond से form होगा, और SP3 कब होगा, जब carbon atom आपका 0 pi bond बनाएगा, बस एक चि ठीक है यह वाली important बात है जिसको आपको ध्यान रखना है पहला point पहला point जो आपको ध्यान रखना है ठीक है second point second point मैं आपको बता देता हो इस related SP SP आप जानते हो एस का size क्या होता है SP का size क्या होगा थोड़ा से करीब SP2 का क्या होगा थोड़ा सा लंबा और SP3 का क्या होगा बहुत ज्यादा लंबा ठीक है फिर आपर यहांपर अगर मैं बात करूँ है साइच का तो साइच की बात में आप समझ सकते हो कि यहां पर साइज किसका ज्यादा होगा साइज आप बता सकते हो तो साइज यहां पर पी का ज्यादा होगा पी के बाद किसका होगा स्पीटू का उसके बाद किसका होगा स्पी का होगा स्पी का होगा उसके बाद किसका होगा एसका यह तो हो गया साइज वाला अब साइज के बाद हम ब हुआ है नुकली आई आप लोग पर तो जाते हो कि अगर आपका रिपल्सिफ ओर सबढ़ेगा तो इन sol की बढ़ेगी तो यहाँ पर आपका一 बढ़ेगा रिपल्सिफ फोर्स बढ़ेगा इसका मतलब आपका एनड़ाईगी अब देखो यहां पर बाहा आउटरमोस्ट इलेक्ट्रोन के डिस्टेंस का है तोड़ा सा ज्यादा इस इलेक्ट्रोन के बीच तोड़ा सा ज्यादा इसके बीच distance कहे थोड़ा ज्यादा इनके बीच क्या होगा थोड़ा और ज्यादा तो तो अब आप समझ सकते हो यहाँ पर attraction force कहां ज्यादा होगा obviously बात है कि यहाँ पर आपका attraction force ज्यादा होगा अब जब यहाँ पर पर कैई पका attraction होगा attractive force ज्यादा होगा जहांपर जब आपका attractive force ज्यादा होगा तो इसका मतलब energy क्या होगी कम अगी attractive force ज्यादा होगा यहाँ पर अगर आफका energy क्या और लिखना चाहूं तो एसकी energy सबसे less और सबसे ज़्यादा किसकी होगी पी की तो देख लेते हैं तो energy का order भी मैंने आपको बता दिया ठीक है अगर मैं बात करूं यहाँ पर यहाँ पर पास है तो यह ज़्यादा अच्हे से अट्रेट करेगा तो जितना ज्यादा अट्रेट करेगा मतलब सिब्सी बात है प्रसेंटेज एस करेक्टर बढ़ेगा प्रसेंटेज एस करेक्टर बढ़ेगा तो क्या बढ़ेगा बेटा इलेक्ट्रो नेगटिविटी बढ़ेगी तो इलेक्ट्रो नेगटिविटी किसकी ज्यादा आपका ठीक है और अगर मैं बात करो इस्टैबिलिटी तो स्बाद किकरे अनेरजी कम होगी ऒुप ज्यादा से हुगा मतलब ऐस एसके बाद SP SP के बाद SP2 यह एक तरीका जो आपको ध्यान रखना है इतना सा आप लोगों को बहुत ज्यादा करने को इतना प्रॉब्लम नहीं आएगा इतना ध्यान को अपने नहीं कि आपको सब्सक्राइब इतना अच्छे से याद कर लो ठीक है मैंने पहला पर बता दिया दूसरा पर अब हम तुरंट चलते बच्चों बोर्ड लेंथ वाले ठीक है निकालेंगे क्या करेंगे अभी द है यहां पर देखें झालाएद आप देखायों पर आप देखो यहां पर आपको पॉंट बता दिया है मैं अब को पॉछ लेते में अच्छे कुशन भी कर लेंगे हम इस पर देख लेते यहां पर राण लेंद आपके क्या होती है बचुफ हो बंड़ नेंथ आपके डारेक्ट्ली प्रपॉश्णल टू रोड़ और भाइटल है और अगर कि अगर इटम का साइज इतना बड़ा है तो एटम आपका ऐसा होगा सिम्पल समझो दो एटम आपके इस तरीके से जुड़ेंगे अब देखो यह वाला आपका बॉन लेंज होता है अगर इसकी साइज बढ़ती जाएगी तो बोट लेंज़ भात है भी तो इसे तरीके से हम तब यह वाला लगाएंगे जब एटम सेम हो तब हम इस concept का यूज करेंगे ठीक है इस concept का यूज करेंगे इस चीज को आप लोगों को पर्टिकुलर्ली धिहान रखना है ठीक है तो इस से पहला कोशन देखो यहाँ पर CH3 CH double bond CH CH3 यहाँ पर CH3 CH2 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 CH3 अब आपसे पुछा है यहाँ पर कि ABC का मुझे बताओ तो यह आपका A हो गया है यह आपका B हो गया यह आपका सी हो गया तो इसका हैबडायजैशन SP3 इसका हैबरेद क्ट्री ठीक है, इसका हैब्डएजैशन SP, इसका हैब्रेद आपका क्या होगा इसका hybridization क्या होगा बच्चों यहां पर SP2 अब आपको पुछा ABC बोन लेंद निकालने का simple तरीका जल्दी से ज़ल्दी से यहां पर SP2 SP2 के बीच बोन लेंद है यहां पर SP SP के बीच है यहां पर SP3 SP3 के बीच है अब बता कॉन सा अब यह थोड़ दर निकाया बस जश्ट तो कुन सा होता है SP3 SP3 का बड़ा होगा तो इसका SP3 SP3 का hybrid और वैटल का size बड़ा होगा तो इसका बोन लेंद भी बड़ा होगा फिर किसका होगा बच्चों इसका दिन किसका दिन आपका इसका हो जाएगा ठीक है तो देख लेते हैं यहां पर सबसे बड़ा size होगा C का C के बाद आपका होगा A का A के बाद आपका होगा B का clear clear easy था ज्यादा दिक्कत वाली बात में थी एक और example देख लेते हैं बच्चों हम लोग अब एक और example देख लेते हैं डिफरेंट अब देखो यहां पर मुझे कौन सा बॉन पूछ है पहले वह identify कर लेते हम यहां पर यहां पर मुझे पूछा है यह मेरा B है यह मेरा C है ठीक है यह मुझे पूछा गया आप से पूछाएगी कौन सा बढ़ा होगा तो ऐसा मैंन्ड मत करना कि triple-bond है तो बढ़ा हो कर दिया हो लोग हम लोग यहां पर को हम से अटम के कारबन और नायक्रोजन यहां तो यहां पर आप समझ सकते हुगि आप यहां पर आपके एंटम बदल गाए थो हम कैसे लगाएंगे एटम मदल गए में आडिकोप गए्टेम तो तो आपका atomic size क्या होता है मतलब इसका मतलब यहां पर कार्बन का साइज बढ़ा होगा फिर नैट्रोजन फिर ओक्सीजन फिर फ्लोरिन यह होगा कार्बन और ऑक्सीजन के बीच ठीक है एक और एक्जाम पर देख लेते दिन आफ्टर इस पॉंट्स को खतम करते हैं ठीक है फिर मैं आपको प्लेनर्टी के बारे में बताऊं को देखो यहां पर अब देखो यहां पर सी एच थ्री सी ट्रिपल बॉन सी एच अब यह वाला कॉश्चन आई हो तो कि आप लोगों को खुद से एक बार ट्राय भी मारना चाहिए आप लोगों को कितना आता है कितना नहीं आता अब यह आपको पता पड़ जाएगा अपने आप भी उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है ठीक है आप लोगों को अब इस इसकोशन को केसे डील करनेंगे इस से रृलेटेटई मैं डीपी पी आज में डाल दूगा वह आपको कर लेना है मैं मैं इस से डीपी एक के कोश्चन नमर बता बता दूँगा इस कंसे रिवीजिस इस रिपर आज और यह ही करके खतम करना दिया उप ठीक है और रह से पहले हम लोग क्या लगाएंगे डिफरेंट एटम की केस में साइज ओफ एटम हम लगाते अब देखो अगर में प्रियोडिक टेवल में लेफ तो राइट जाओंगा तो क्या होगा साइज घटेगा इसका मतलब कार्बन कार्बन का साइज बढ़ा होगा फिर थे दोनों में क्या है से मिर्टम है अब यहां पर कुन सा सु do लगाएंगे है अब आपको समझ में आगाँ आगा हाई बंड़ लागौब दिया हाँ यहां पर क्या हो जाएगगा यह आपका आपका इस्पेटário Utah कि यह आपका SP यह भी का SP बताो बताव आप लोowing बताव अच्छे से बताव किसका पोंि लेंज छोटा होगा आप लोग जानते हो और इपेल शोटा तो बेंदे चोटा बताव किसका कोणके यहां पर सबसे बड़ा किसका हुआ इसका मतलब आपको क्या समझना है हम को सबसे पहले हम लगाएंगे यह अगर इस टैप को कॉश्चन मिलेगा तो फिर हम लगाएंगे यह ठीक है दोनों कंसेट लगा के भी हम कॉश्चन को सौल कर सकते यह इस तरीके से यहां पर कॉश्चन आप जो नेक्स कोश्चन के नेक्सट के उपर आप मूव करते हैं सब्सक्राइब को प्लेनर अब नॉन फ्लेनर अब समझते हों अब देखले तो यहां पर एक बहुत अच्छा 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 अच्छ में आ जाएगा ठीक है प्लेटी या फिर आप लिख दो को प्लेटर को प्लेटर और आप प्लेटर प्लेटर दिक्कत वाली बात आगे हैं कि इसपों समझ को समझता है ठीक का इसी मैं नहीं हों ठीक है अब समयंगा यहां पर सबसे पहले इसी मिघ्लिट एसा आप समझ जाओगे इस्टेरिक इन हीशन इन रेजोनेंस इस तेरिक इन हीशन होने से रोख देगा आपको यह बाते इसका मिनिंग यह है अब इस मिनिंग से हम चलते है हमको मिनिंग भी समझ में आना चाहिए फिर मैं बाद में आपको बता हूँ ठीक है अब देखो सबसे लिए मैं तीन चार मोलेकल बना रहा हूँ ताकि आपको समझ में आजाए यह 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 बी यह सी यह डी ठीक है यह आपका ए यह बी यह सी यह डी यहाँ पर भी बना देता हूँ तीन चार कंडिशन बना देता हूँ फिर आपको कंप्लेटली समझ में आ जाएगा ए बी सी डी अब यहाँ कुछ नहीं लगाया है यहाँ पर लगा देते हैं फिर से ए बी सी अब यह कंसेट है अब यह तो सारे सिमिलर देख रहे हैं आपने सारे क्यों बना दिये में एक ही कंडिशन पर केस लूँगा अब देखो ऐसा यहाँ कहां लगता है बच्चों एसा यहाँ आपका लगता है बलकी ग्रूप के बीच बलकी ग्रूप बलकी ग्रूप मतलब बढ़ा ग्रूप अब अगर बढ़ा ग्रूप होगा तो उसमें कौन सा उसमें रिपल्शन क्रियेट होगा उसमें क्या क्रेट होगा बच्चों रिपल्शन क्रेट होगा रिपल्शन क्रेट होगा इसका मतलब एनर्जी बढ़ जाएगी इसका मतलब क्या होगा अनिस्टेबल होगा अगर अनिस्टेबिलिटी की और जाएगा और अगर अनिस्टेबिलिटी की और जाएगा तो क्या चाहिए इस्टेबिलिटी को गैन करना तो तो यहां पर इस्टेबिलिटी को गैन करने के लिए यह आपका कुछ फिनोमेना करता है अब देखो इस्टेबिटी इस्टेबिटी रौटेट हो जाएगा रो रौटेटा एकजिस यहां पर इस्टेबिटी को गेन करने के लिए यह क्या करेगा भचो यह तरीका आपको ध्यान करें यह क्या करेगा इसा यह बलकी गुरूप के बीच की बढ़ेगी एनर्जी बढ़ेगी तो इसका मतलब अनिस्टेबिलिटी की और जाएगा अनिस्टेबिलिटी को हटाने के लिए अनिस्टेबिलिटी की और जाने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा और प्रस अगर कम हो गया तो इस्टेबल हो जाएगा अब हम देखेंगे की रिपल्सीफ फॉर्स कम करने का तरीका है हमारा सबसे पहले मैं कुछ ग्रूप लिख देता आपके सामने हल्की घुप हल्की मत इसको मैं एसे लंगता है लिख देता हूँ कंपाउंड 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 विच डॉन्ट विच कैन नोट शो विच कांट शो एसा यार कंपाउंड जो आपका एसा यार शो नहीं करेंगा देखो ओ एच हो गया हो गया आपका आपका थे अपका है अपका हाइड्रोजन विच केन नोट शो आपका एसा यार जी वाले कंपाउंड आपके क्या शो करेंगे बच्चो यहां पर एसा यार शो नहीं करेंगे यह वाले compound आपके यहां पर क्या शो नहीं करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा बच्चो इसके इसके अलावा सारे compound आपके क्या शो करेंगे आप तुरुन तुरुन देख लेते हैं एफ एफ ए एंड बी ठीक है एंड बी आर बलकी यह भी बलकी हो और सी एंड डी आर बलकी दोनों बलकी होंगे जब दोनों बलकी होंगे तब क्या होगा दोनों के बीच यह रिपल्सिव फोर्स लगेगा दोनों के बीच आपका क्या लगेंग बच्चों रिपलसीव फॉर्स लगीग है कउने की प्रिक्तिया देखले का jobbar रूग करने करने लिए इसके प dominant direction में पहुंच जाएगा लोगने की यहां पर comprehension नहीं होगी यह दोनों एक प्लेन में नहीं होंगे बनाफिक करना पड़ेगा और यहां पर क्या होगा रिंग 1 इस पर्पेंडिकुलर तू दर रिंग 2 आई होप सुक्या आपका आप समाज में आ गया होगा अब इसमें इसमें मैंने माल लिया इफ इफ ए ए एंड बी आर बलकी बलकी ओल्ली ए ए ए बी आपका बलकी होगा तो भी आपका ऐस यार तो लगने वाल यहां पर्श नहीं होगा यहां दो परशन होगा और अगर यहां हो गया इसका मतलब क्या होगा बच्चों यह रिंग भी आपका घुम जाए आप रिपलसी फॉर्स होगा अब देखो यहां पर यहां पर एंड एफ एंड सी इस बलकी अब देखो कौन सा बलकी यह वाला यह वाला यह वाला बलकी था यहां पर यह वाला भी था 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 अब देखो यहां पर भी कौन सा बलकिए बच्चों A and C बलकिए लेकिन यह तो नहीं है तो यहां पर उतना रिपल्सी फोड जनरेट नहीं होगा तो रिंग रिंग वन आपका रिंग टू के पर्पेंडिकुलर नहीं जाएगा रिंग वन इस नौट पर्पेंडिकुलर टू रिंग टू अब यहां पर क्या होगा अगर मिने बोल दिया अब दोनों बलकी है यहां रिपल्सी नहीं होगा लेकिन यहां तो होगा और जब यहां रिपल्शन होगा तो फिर से आपका रिंग वन रिंग वन आपका रिंग टू के कि क्या चला जाएगा बच्चो पर्पेंडिकुलर आई होप सो कि आपको यह पूरा समझ में आ गया होगा आप बस इस ग्रूप को ध्यानक हो इसके हिसाब से आप लोग इस कोशन को सॉल कर सकते हो अगर मैं पूछ रोगा नहीं क्या यह प्लेनर होगा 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 यह प्लेनर ह आ हो जाएगा नोन प्रैनर कि आपको यह प्लैनर यह नहीं रहेगा इस तरीके से हम को यह ढृचण को यह आने चाहिए ठीके अब देखो आब देखो यहां पर यहां पर आप में आपको एसा ईयर एफेक्ट आपको समझ में आ गया होगा दिन में एक और देख लेते हैं हम लोग हम लोग एक और देख लेते हैं और आप शोट में ध्यान रखो बस शोट में आप सब आप चीजी ध्यान रखनी पड़ेगी क्योंकि अब आपका क्लास 12 हो गया इस्टाट तो आपको शोट में ध्यान रखनी पड़ेगी ठीक है अब देखो एक और कॉश्चन है एक और कंपॉंड बना देता हूं ति यहां पर आई मैं आई ठीक शेसरे क्या यहां पर ऐसयार सब्सक्रीब यहां पर भी बलकी ग्रूप है, इन दोनों के बीच SIR होगा, यहां पर भी बलकी ग्रूप से इन दोनों के बीच SIR होगा, यहां पर भी बलकी ग्रूप से इन दोनों के बीच SIR होगा, तो इसका मतलब यह वाला भी मॉलेकुल आपका क्या होगा, नोन प्लेनर, यह वाला मॉ आपको समझ में आगया होगा एसा यार effect को किस तरीके से दील करना है ठीक है यह तो था हमारा basic ठीक है आप हम चलते बच्छो important point resonance ठीक है तो देख लेते आप resonance related questions भी resonance क्या होता है बच्छो सबसे पहले resonance क्या होता है यहां पर resonance को समझते है resonance आपका क्या होगा resonance आपका होता है delocalization of pi electron delocalization of pi electron which is present in a conjugated system तो यहाँ पर सबसे पहले हम conjugated system को समल लेते हैं conjugated system कौन कौन सा हो सकते हमारा conjugated system हमारा कौन कौन सा होगा पेहला कंडेशन आपका प्लेन अ प्लेनर जोट, हमार्ण इस अप्लेन और या electron शुट वी प्रेजेंट ऑव् सेयम्अ प्लेन शुट प्रेजेंट आप यह सब्सक्राइद ज्यों प्रेजेंटॉट ऑल्सेंट आपको आपके कहा प्रेजेंट होने चाहिए सेम प्लेन पर नहीं समझ में आया आप को समझोगे ठीक है बात को समझना यहां पर CH2 double bond C double bond CH2 अब देखो यह वाला मैंने माल लिया ओन बोर्ड है ठीक है यह वाला इसका प्लेंट होंगा तो यह हो जाएगा आगे-पीछे यह SPA टो इसका अपको क्या करेगी आप सेम प्लेंट पर नहीं तो यह आपस में आपका रेजोंगे बच्चों रेजोंते डोंगे तो आप लोग अब क्या बास समझ रहे हूं रिजोरीज में पाई एलेक्ट्रोंस या पाई और शुड़ बी प्रेजनेट होना सैंपलें सैंप्लें में नहीं हूंगे तो रेजोरेंस नहीं करेगा एक्जामपल देख लेते हैं इसे रिलेटेड कुछ और देखो यहां पर इस कंसेट को लग यहाँ पर आपका year होगा यहाँ परप्या और यहाँ यह मुच्छ आ और यहाँ LGBT युद्य वैक्त ट्रेंग वंढ़ा में और यह आपको जाएगा लेकिन इसका जी इए है वो उपर नहीं जाएगा उपर नहीं जाएगा व क्यों तो यह जाना चाहेगा तो यह गलत फाइभ ये गलत तो यह सैं में मैं गलावे vra he यह और यह आपके same plan पर present होने चाये दूसरा फिक पहला concept ये pati वहयँ ओन शुडबी प्रेजेंट हो ने से apply फ्रेंट अगर different plan परतों गलति से भिमत करना गलति से भी मत करना टिका है एक question हम देखलेती हैं से related हैै हाँ था 2 अब देखो ओंड ऐससा रहोने कि यहां आप मैं यह यहां पर आई यह आए यहां पर अचर्द है आप से पुछा है यह वाला बोंड यह यह वाला बॉन बी तो शिक्ट कर दोनों की तुन्हांस फिर से देख सकते हो कि यहाँ आपका क्या जाएक है सैय रघने की वजह से एसा आए लगने की वजह से ध्यानती समना एसा यार लगने की वजह से इन्कड न्युशति तो यह पाई द॥ यह होगा यहा रिजूश unanimous नहीं नहीं होगा यहां डबल बूर्ण करिक्टर भी क्या होगा नहीं आएगा लेकिन अगर मैंने यहां रेजोनेंश कर दिया यहां तो रेजोनेंस होगा क्योंकि और दीबल बूर्ण करेक्टर क्या हो जाएगा बच्चों यहां पर डबल बॉन्ट किरैक्टर अभ एक अंदर जबंड करक्टर आज आज आएगा बेके अंदर आपका डबल बॉन्ट कारीक्टर नहीं आएगा ठ्यूनिया हरने सुनीय करेगा तो आप आपका यहां पर पाइई में ड़ब बॉंट करेक्टर आएगा तो इन दोनों में से कौन सा बोर्ड आपका छोटा होगा आप देखतक तो एक ही बोर्ड ने छोटी होगी और अगर आपसे पूछा जाए बोन ओर तो बोन ओर किया कर दोगे उल्टा कर दोगे बी का बोन ओर ज्यादा होगा एस कंपेर टू एसे तो यह वाला इस कंसेट से यहां से कॉशन आपसे बना सकता है इस चीज को ध्यान लखे अच्छे से अच्छे से काफी सिंपल है यहां तक आप नोग ध्यान लखे अब देखो अगला कंडिशन क्या है अगला कंडिशन क्या है ऑक्टेट शुड भी कंप्लिटेड ठीक है अब ऑक्टेट वाली यहां पर कंडिशन ऑक्टेट रूल को चेक कर रहे थे ऑक्टेट रूल क्या बोल रहा है कि सेकंड प्रियर्ट एलेमेंट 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 चैन नॉट एक्सपाइड एक्सपाइड इस ऑप्टट बट थर्ड पिरेड एलिमेंट थर्ड पिरेड एलिमेंट लाइक सल्फर फोस्फोरस चेन एक्सपांड इस ओक्टेट मतलब अपने ओक्टेट को एक्सपांड कर सकता है है खुशिकर आपका आप कंसेप्टेश होगा कि शेखर फिरेड होगा करने में अगर्ट से ज्ज्याद एलेक्ट्रों हो तो उन यह और अगर एक्सेश कूण सोब आएगा मैं आपको बता देता हो इससे रिलेटेटेट कोश्चन मैं आप से पूछता हूँ आप लोगों को आ जाएगा आप देखो यहां पर वीच कोशन इन वीच पोजिटिव चार्ज पाटिसिपेट इन रेजोनेंस वीच इन वीच फिल कि पॉल इंवी फ़ल्य की इंवल इन वीच फीलग पॉलिएंट पॉलिइप यह एंट une resonance resonance में participate नहीं करेगा कैसे आप देख लेते हैं पहला यहाँ पर पहला यह मैंने बना दिया देखो NH3 प्लस एक मैंने बना यहाँ पर second OH2 प्लस एक थर्ड मैंने बना दिया है यहाँ पर CH2 प्लस ठीक है यह तीन में से कौन सा आपका participate नहीं करेगा चलो देख लेते हैं आपका प्लस चार्ज प्लस चार्ज के पास पहले ही इलेक्ट्रोन काम होता है तो वो इलेक्ट्रोन डेफिशेंट होगा वो वो इलेक्ट्रोन को रिंग से खीचेगा अब यह इलेक्ट्रोन को आपका रिंग से खीचा तो यह रेजनेंटिक स्ट्रक्चर बनाते हैं इसका अब देखो अगर आप ने यहां से ओक्टेट निकालना चाहा अगर आप यहां से आप निकालना चाहोगे क्या यहां से आप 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 electron निकालना चाहोगे इसके octet में कितने हैं तो देखो कितने होंगे बच्चा कितने होंगे बच्चों बोलो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस तस electron present in octet दस electron आपके octet के अंधर present होगे, जो यह कौन सा period element है, second period element कौनसा period element second period element or second period element cannot expand its octet that's why it is not possible तो इसमें आपका positive charge आपका resonance में participate नहीं करेगा अब इसमें देख लेते ह AG औक सीजन लगर होता है ऑक सीजन एक positive charge के साथ एक लोन पे रको करी करता है अब देखो यह वाला यहां जाएगा तो इसमें resonating structure बना लेते हैं देख लेते हैं इसका OH यहां से प्लस charge गायव हो जाएगा प्लस charge गायव हो जाएगा यहां पर OH2 है अब इसमें count करो आप लोग यहां पर आएगा प्लस अब इसमें count करते हैं देखो मैंने OH2 को ऐसे बना दे ऑक्टेट काउंट करो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस इलेक्टोन क्या यह पूसिबल है यह भी नहीं है ठीक है आई होपस हो कि आपको समझे में आ रहा होगा थड़ थड़ में रखो यहां रेजोनेंस होगा तो यहां पर क्या बनेगा बच्चों यह आपका बन जाएगा यहां पर पॉजिटिव चार्ज यहां रही है अब यहां पर ऑक्टेट काउंट करो एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ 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 एलेक्ट्रोन में क्या कर रहा हूँ एच को हटा के बन में कनवर्ट कर रहा हूँ तकि आपको काफी एजी पार्टिसिपेट करेगा फोर्ट ऑप्शन दिख लेते बच्चों यहां पर यहां पर फोर्ट ऑप्शन दिख लेते बच्चों एस प्लस आर टू ठीक है अब देखो ऑक्सिजन फैमली में अगर एक पोजिट्री चार्ज होगा तो वहां सब जग्छे एक लोन पेर होगा ऑक्सिजन फैमली की बात कर रहा हूँ अब देखो यह वाला यहां जाएगा तो क्या बनेगा बच्चों जल्दी बोलो यहां 245 6 7 8 9 10 दस PAUL यहां पर भी यहां पर आपका।। से ज्यादा जादा है लेकिन यह कौन सा पना चलिबली मेंट है ऐसा घर कौन सबत डखी आभेड एकमली मेंट में resonance में पार्टिसिपेट नहीं करएगा लेकिन इन दोनों में आपका करेगा तो यह तो था आपका क्या resonance का condition ने प्लेनर होना चाहिए ठीक क् Premiere आपका होना चाहिए ले ने पहला condition दूसरा condition यहां पर आपका element आपको क्या क्या हो यहां पर element आपका आपके अउड़ेंट को एक्सपांड करेदे का दिसीजा ओक्टेट टूल जहां तक का आए ऊपको समझ में आगया होगा अब थर्ड जो इसका कंडिशन ने था था कंडिशन का थित थोड़ा सही है मैं आपको बता देता हूं पर रेजोनेटिक इस्ट्रक्चर इंट इस्टर है कि अपका इस्ट रचलिघ्जाएक रलाLu मा कि अलाव कि अलावढ आपका इस्टेक्टर बना जीए ठीक के जुटल इसे ले बना इसे पर नहें जिर्ट के इनोगें चलने के इस ट्रेक्ट बन ducks ओने कि आलावड या लेकर ज Лि City अ चाहिए अब हम समझते बातों को बहुत प्यार से बहुत ध्यान से तो इसका मतलब क्या है आपको आपको समझ में नहीं आएगा अब आपको पक्का समझ में आ जाएगा इस्ट्रक्चर चलना चाहिए ठीके देखो मैं आपको सिम्पल सिंपल नीगिज में बता हुता तो ऑफ स्ट्रक्चर लिए अलावड जैसे यह है पहला कि यहाँ मैने नेगेटिव चर्ज्च है यहाँ मैंने डबल बन बना दिया अब आपके मन में लगेगा कि यहाँ पर नेगेटिव चार्ज इसके साथ आपका करेगा यह इसके साथ तो सो chamisen कराने पर क्या रहा आप क्या धायर ूरण करार आपका क्या हो यहां पर ब४्रिज्च पर ही कारवन पर क्या रहा है यह लेक्चर उसी को फायदा देगा जिसने फर दियान से पर्प्र नहीं आरहें और प्रिछ strikes आपका नहीं आएगा हग्र में जाओं कि आपका carnival आपकी आगर में आने सेखी आगर बोला चाहूं ए है कि मोरे में आगर मोलाणा चाहूं कि आपका र्ल शूटल एक तरफ लोग वह ड़ीस अपल सकती है ठीके में आई होग कि आप लोग को समझ में आ गया होगा आप हम समझने तो कॉंज्युडिर्ट सिस्ट्म क्या होता हैاي देखो कॉंजूगेटर सिस्टम क्या होता है देखो कॉंजूगेटर सिस्टम हमारे सलेवस में पांच चारी-page पांच यह उसको देखे पहला को जो गेटर सिस्टम पाई बॉंड और अंदीं टू पाई बॉंड है पाई बॉन्ड अल्टनेट टू पाई बॉन्ड यह पहला है दूसरा आपका क्या है पाई बॉन्ड अल्टनेट टू अल्टनेट टू पॉजिटिव चार्ज थर्ड़े आपका पाई बॉन्ड अल्टनेट टू नेगेटिव चार्ज फोर्ड यापका पाई बॉन्ड अल्टनेट टू अल्टनेट टू अल्टनेट टू लोनुफर मेर फिर्ट है आपका with यहाँ पर पाई बॉन्ड है कि हल्यों Damn अल्टरनेट टू अल्टरनेट टू अपड एलेक्ट्रों अंपड एलेक्ट्रों या फिर अप्री रेडिगल शिक्षते आपका शिक्षते आपका लोन पेर कlyon pair adjacent to access to vacant orbital यहाँ और वेकेंट और वाटल ही कंदिशन में यहाँ पर मेक्सिमम आपको क्या मिलेगा कार्bograty कार्बोग्रडाइन में ही आपका वेकेंट और और मेक्सिमम वही देखने को मिले गा और जो देखने को नहीं मिलेगा वो मैं आपको करा दूँगा ठीक है इस चीज़ को ध्याद से समझाओ पाइब और अल्टरनेट टू पाइब अब देखो यहां पर क्या है पाइब और अल्टरनेट टू पाइब ठीक है तो पाइब सिंगल पाइब पाइब अब क्या होगा इसमें एक करके रेजुनेंस कैसी करा रहा हूं समझना एरू बनाना सीखना यह उठके यहां जाएगा यह वाला यहां जाएगा तो इससे क्या रेजुनेटिक बनेगा बच्चों इससे आपको कुछ ऐसा बनेगा यहां माइनस आ इसके बाद एक और बन सकता है अब यह माइनस माइनस के पास इलेक्ट्रोन ज्यादा तो यह इधर जाएगा यह वाला इधर जाएगा तो यहां पर क्या बनेगा बैठा जल्दी बताओ यहां पर एक पाइब के लिए आपका बनेगा कि यहां डाबलूर्ण यहां आपका माइनस चार्ज यहां डाबलूर्ण यहां अपका प्राइस चार्ज तो इस तरीके से हम यहां पर प लोग send करना इसका answer ठीक है यह homework question है इसके लिए next next नेक्स्ट आपका क्या बटा पाइब और अल्टरनेट टू पॉजिटिव चार्ज अब पॉजिटिव चार्ज के पास पहले ही आपके electron की deficiency होती है तो वो electron खीचेगा Conjugated system से तो second आपका अब क्या करेगा पॉजिटिव चार्ज को खीचेगा खीचेगा तो कैसे यह जाएगा इसके पास ठीक है अब देखो क्या होगा अब देखो चूटा कहां से यहां से तो यहां पर क्या बन जाएगा आफ नैक्सिटिप में क्या होगा Haas event ऑप ya अन्हें होगा आपका यहां जाएगा बता चूटा हुक्त यहांसे तो यहां पर क्या बन जाएगा बच्चो आपका कर दिख तुसक्ता हमने पाई बन अल्टरेनेंट घुले ओधार यह और आजी पस्गराबार एक्जाम्पल देखंपल इसका यह व्यक्ट हुश्टुब्वाद्च पर का यहां में यहां से इसथे को आप नदा जोड़े आएगा पज्टोन आपका फेल्याइक है यहां पर कि पॉस्टिएव क्षार्ज अरुट ऑल निनल किसी स्टेप में क्या होगा बच्चों यहां पर यह वाला बोंड छूट की जाएगा आपका यहां तो क्या बनेगा पॉजिटिव चार्ज तो देखो यहां पर आपका पाई बॉन्ड अल्टरनेट्व पॉजिटिव चार्ज यह वाला भी आ गया है जब इस से रिलेटेड ए देखें डे जान्ट पर यहां पर एकशाम्पल अग्जाम्पल हमारा होगा तकि आपको समझ में आजाए यहां पर क्या बनेगा अगर आपको आता होगा क़््रास में आ रहा हो गाज़ाicken करना करने का यही के तरीका है आप लोगों को देखती देखती यहां जाएगा तो आपको क्या बनेगा बच्छो जब तक पहले वाला इस्ट्रक्ट्ट ना पड़ेल caveat यहसा मुड़कर c आए कराते रों कराते रों कराते रों अपने आप आपको आजाएगा अगले श्टिप में क्या होगा नहीं आया है यह को और यह तो आई यहां पर आपका सुरी हाँ यह हो गया अब जैसे ही मैं इसको इधर घुमाऊंगा तो आपका कौन सा वाला आ तो इस तरीके से हम पॉजिटिव चार्ज को देखेंगे अब हम देख लेते बच्छों नेगेटिव चार्ज तो इसको देख लेते हैं इसको देख लेते हैं हम यहाँ पर इसका कैसे होगा बच्छों इसका कैसे होगा देखो इसका करने का सबसे सिंपल तरीका नेगेटिव चार्ज के पास एलेक्ट्रों जादा होता है तो वह सबसे सब्सक्राइब कर लो यहाँ डबल बॉन यहां माइनस चार्ज यहां डबल बॉन नेक्स स्टेप में क्या होगा बच्छों आप यह माइनस चार्ज अंदर और जाएगा तो यहां पर कितना यह इधर जाएगा यह यहां जाएगा तो क्या बना बच्छों यहां पर यहां पर आपका देख सकते हो यहां पर टोटल कितनी इस तरीके से हम माइनस चार्ज का करेंगे देखो एक और एक्जामपल हम देखते हैं इसका सिंपल नेगिटिव में अंदर डालना है पोजिट देख लेते ताकि आपको और ग्लिरिफाई हो जाए अब देखो नेगिटिव वाला देगा इसको डोनर बनाते यह दिया यह उपड जाएगा क्या बनेगा बच्चों यहां डबल बॉन्ड यहां नेगिटिव चार्ज यहां नेगिटिव चार्ज नेक्स स्टेप में कौन देगा अगर यह यहां देगा तो यहां पॉजिटिव है हमको एक ही डिरेक्शन में चलना है न ऐसे अब यहां देगा तो यहां कैसे होगा अल्टरनेट पोजिशन पर पाई बोन नहीं है तो यही देगा यह इधर जाएगा क्या बनेगा बच्चों यहां पर माइनस यहां पर डबल बन यहां माइनस नेक्स स्टेप में क्या होगा अब कौन देगा यह तो यहां दे नहीं सकता यह ऐसे पीछे से नहीं आएगा आगे से ही नेगेटिव चार्ज से ही इनिशेटिव लेगा हमेशा तो यह यहां से जाएगा यहां से जाएगा तो क्या बनेगा विच्चों यहां पर यहां पर आपका यहां पर double bond और यह आपका negative charge यह negative charge ठीक है यह बन गया अब next step में क्या होगा नेक्स स्टेप में ठीके जैसे ही आपका ये यहां जाएगा ये यहां जाएगा तो आपका पहले वाला ही आपको मिल जाएगा और जब आपको पहले वाला मिल जाएगा तो आप समझ सकते इसमें कितने बनेगे रिजनेटिक इस्ट्रक्चर चार बनेगे Limit वाल समझ में आ गया है अग अभ लॉन पेर वाला समझ अब लोन-पेर वाल या कि और वाला केसे होगा समझ नहीं तब नेक्स अगे सब्थे में तो कि को दो तेसल करा रहा हूं और मुठिस एक बार कोशन जो खोंगा ठीक के प дов लोंट कि इसे बार यो में वैंड आय नहीं से रहे किसक्राइज linking single bond CH double bond CH double bond OH अब यहां concern है अब क्या होगा बच्चो इसमें लोन पैर देगा एलेक्ट्रोंट जब यह लोन पैर आपका एलेक्ट्रोंड देगा सिस्टम में तो यह आगी जाएगा तो क्या बनेगा बच्चो देखो CH2 double bond CH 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 minus CH double bond OH इसने दिया इसलिए इसको पर प्लस चार्ज अब यहां देगा यह यहां देगा क्या बरेगा बच्चों देख लो CH2 minus single bond CH double bond CH single bond CH double bond OH प्लस आई होप सुपी आपको समझ में आगया होगा अभी एक और कोशन करते हैं हम इस से इस इक्जांपल आपको और समझ में आजाएगा इस इक्जांपल को आप लोग पहचानते होंगे यह most common example है most common example chodzi on ठीखने है अब फाइरल के case में क्या होगा अब यह आपका यहां जाएगा यहाँ अब देखो वे एक तरफ हमको घुमाना है तो यहाँ पर क्या जाएगा अन्य यहां प्लस चार्ज क्योंकि लिए नवल्ण प्यर और यहाँ पर बनेगा बच्चो जल्दी बताओ तो यहाँ पर N PLUS यहाँ पर आपका डबल बन यहाँ आपका माइनिस चार्ज अब नेक्स स्टेप में हमारे पास एक पॉसिबिलिटी है हम लोग सोच सकते हैं इसा यहां आप मिस्टेक करोगी यहां आप लोग क्या करोगे पॉजिटीव नेगेटिव बना दिया चले माल लिया आप लोगों ने बॉन्ड भी बना दिया ठीक है बॉन्ड बना दिया तो आप लोग चेक करो ना आपका ओक्टेट क्या हो गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस दस और नैट्रोजन दस वह एलेक्ट्रोन क्य क्या करेगा यह आगे वाले पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस दिखाएगा दिखाने दो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहां माइनस चार्ज यहां सिंगल बॉन्ड यहां एच अब नेक्स स्टेप में क्या होगा यह यहां जाएगा और यह यहां जाएगा तो क्या बन तो टोटल कितने रिजुनेटिक इस इस इसको कर लेना है बस जैसा आप लोग वेसे वेसे करते जाओं आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा तो हमारा ये हो गया खत्म पाई-बोन्ड अल्टनेट टू लॉन पैर ठेक है अल्टनेट पोजिशन टू लॉन पैर अब नेक्स्ट हम देखते हैं बच्छों यहाँ पर पाई-बोन्ड अल्टनेट टू अंपैर एलेक्ट्रों तो अग्ला एक्जामपल CH2 आप देखो कैसे करेंगे बच्चो जब अनपेर होगा तो हम नोग क्या बनाएंगे हां पेर की वे थो हम क्या बनाते हैं यहाँ पर अनेठ के सब्सक्क्राइबल बनाते हां तॉप क्या होगा बच्चो यहां पर यह वाला डोनेट करेंगा यहां और यहाँ फिर यहां मेंने आप लोगों को बतायाज था तो आप क्या बन जाएगा बाट्चो यहाँ पर इस तरीके सा पती होता है ठीक है एक कशन के और एक्जाम्पल प्रेडिकल से रिलेटेड यह वाला ठीक है अब कैसे करेंगे बच्चो इसको हम स्टाइट करेंगे हाफ उसे तो यह वाला यहां जाएगा यह वाला यहां जाएगा तो क्या बनेगा बच्चो देखो जब्दी से यहां पर यहां डबल बूट यहां अब यह वाला यहां जाएगा यह वाला यहां जाएगा तो क्या बनेगा बच्चो यह बन जाएगा इस तरीके से आई होप सुके आपको अब समझ में आ गया होगा ठीक है तो ध्यान रखना है इस कंसेप्ट का ठीक है फिफ्ट वाला आपको आ गया होगा अब छहटा में Conjugated System देख लेता हूं छटा Conjugated System देख लेता हूं छटा Conjugated System क्या होगा Lon pair adjacent to vacant or orbital एक्जाम्पल देख लेते बच्छो इसका अब कार्वो कटेन एक तरीके का आपका क्या होता है बच्छो vacant और औरबायटल होता है अब देखो इसके बगल में वाले एकम के पास ओलब होटै यहां पर वक्रण और ओर ओर मंझे तो यह क्या कर जाएगा वेक वॉसक्ट इसी को हम क्या जासे में एक बेक बांडींघ यह बेक-बोंडीं का एक condition होता है यहां पर क्या बन जाएगा loan pair दिया किसने oxygen ने अपना loan pair दिया तो oxygen के उपर plus charge यहां अब लॉन खात हुआ इस तरीके से हम लोग यहां पर आप लोग loan pair to adjacent vacant और orbital देख सकते हैं इसका एक और related question खोलूँगा ठीक है यह आपके aromatic city में भी काम आएगा ठीक है तो यह इस तरीके से हम यहां पर question को deal करते हैं ठीक है तो यह तो था हमारा तरीका conjugator system में resonance को कैसे कराते हैं ठीक है स्ऩूर्टThrूक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् से रिलेट अभी मैं आपको टृंप में बता देता हूं कि की जिए तलुकाल complicated सिस्टम में किस तरीके से कराना वह यह आपको बता दिया अब आपको बता दरेता हूं कि Canonical कोई compound है उसके तीन आपके canonical structure बने कुन सा canonical structure वन बना वन बना या फिर इस्ट्रक्चर टू बना या फिर canonical structure आपको क्या बना थ्री बना इन तीनों की stability किसकी ज्यादा होगी तो सबसे पहले पोलर मॉलेक्यूल और नन पॉलर और नों पॉलर में से कुन जादा इस्टेवल होता है भच्चो नॉन पॉलर के बाद के दिखते हैं और यहीं पर हम कौन सा देख लेते हैं इसी सिक्वेंस में चलना है फिर हम क्या देखेंगे बिटा नंबर ओफ पाइबोंड फिर हम क्या देखेंगे बच्चों यहां पर नंबर ओफ पाइबोंड देखेंगे जिसमें आपका हाई एन एंड पॉजिटीव चार्ज पॉजिटीव चार्ज अगर सी के उपर माइनस रहेगा रहेगा ऑक्यों पर माइनस यह तरीका उसके बाद उसके बाद प्लस और माइनस अगर प्लस और माइनस के बीच अट्रेक्शन फोर्स बढ़ेगा अट्रेक्शन फोर्स बढ़ेगा और अट्रेक्शन फोर्स आपका कब बढ़ेगा जब इसका डिस्टेंस क्या होगा दोनों के बीच कम होगा और दोनों के बीच जतना डिस्टे 6 whoever कितना इस्टेस बढ़ेगा उतना काम को बढ़ने की वज़े से आपका क्या हो जाएगा वह aynı है इस चार्ज पीड इस टेबल यह तरीका है 사진 को आप को फोलो करना है इसी तरीके को आपको फोलो करना है और इसके अलावा कोई भी एक नया कंसेप्ट भी आप लोगों का नहीं है इस तरीके को आपको फोलो करना है ठीक है आप देखो यहां पर यह एक पॉंट था इंपोर्टेंड पॉंट जहां से आपके कॉश्चन बनते हैं ठीक है यह एक तरीका था इसको समझ लो और एक आता है बच्चों राजुनेंस एनर्जी तो राजुनेंस एनर्जी क्या होता है उसके बारे में हम कल डिसकस करेंगे जिए राजुनेंस हाइब्रीड कल समय इसके 45-45 minute का बना-बना के भेज़ुँगा ताकि आप लोगों को revision करने में थोड़ा सा help मिले ठीक है तो इस तरीके से आप revise करलो और copy के सारे question एक बार revise करलो कोई doubt हो तो आप मुझे WhatsApp कर दो मैं आप लोगों को बता दूँगा नहीं तो directly call किया करो तो WhatsApp करने की वज़ाए आप लोग डायरेक्ली कॉल करोगे तो मैं तुर्ण तुर्ण अन्दे स्पोट आपके डाउट क्लियर कर दोगा ठीक है आपको समझ में आ गया होगा तो थैंक्स पर वचिंग दिस